अस्सलामुअलैकुम, welcome back to my channel. जैसा कि पहले मैंने वीडियो बनाई थी कि मेरे पास जो है वो ड्रेसेस के बहुत सारे ऑर्डर आए थे, जिसकी वजह से मैंने जो है वो अबाया की वीडियोस जो है थोड़ी सी डिले कर दी थी। लेकिन सारे ड्रेसेस माशाल्लाह कंप्लीट हो गए और मैंने सब अपने कस्टमर को दे दिए। तो मैंने सोचा क्यों ना इसकी डिज़ाइन मैं आपके साथ शेयर करूं। तो यहाँ पे मैंने जॉर्जेट का देखिए एक सूट आपके सामने ये खोला है। ये जो फैब्रिक था ये बहुत कम था, दो मीटर तक था सिर्फ कमीज़ का। इसके अंदर देखिए ये पैटर्न मैंने बनाया है सिंपल, यहाँ पे चौड़ाई मैंने प्लाजो बनाया है और इसकी लेंथ जो है वो बहुत कम आ रही थी, जिसके लिए मैंने यहाँ पे दामन की तरफ जो है वो जोड़ लगाया है और इसमें मैंने यहाँ पे लाइनिंग दी है। और जॉइंट आप देख सकते हैं अंदर की तरफ से, लेकिन बाहर से नहीं दिख रहा है। यहाँ पे मैंने बारीक लेस लगाई है और नीचे भी मैंने लेस लगा दी ताकि जो है इस कमीज़ की लेंथ थोड़ी सी बढ़ जाए। और बनने के बाद में सूट बहुत प्यारा लग रहा है, तो मेरे कस्टमर को भी बहुत ज़्यादा पसंद आया। तो ये एक सूट हो गया। जितने ड्रेसेस मैंने सिले हैं सब तो नहीं दिखा पाऊँगी, लेकिन थोड़े बहुत जो मैंने यहाँ पे रखे थे वो मैं आपके साथ जो है वो आज की वीडियो में शेयर कर रही हूँ। वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक करिएगा और इसे शेयर भी करिएगा। तो ये देखिए ये दूसरा वाला ड्रेस है, इसमें मैंने ये वाली लेस लगाई है। ये साथ में इस ड्रेस के मुझे ये लेस दी गई थी जो कि मैंने यहाँ पे लगाया है। इसके नीचे भी उन्होंने मुझे गरारा बनाने के लिए कहा था, लेकिन फैब्रिक जो है बहुत ही ज़्यादा कम था, इसके लिए मैंने इसके नीचे जो है वो सिंपल गरारा बना के रेडी किया, जो कि मैं आज आगे जो है आपके साथ शेयर करूँगी। तो ये देखिए मैंने दामन पे इस लेस को यहाँ पे अटैच किया है और इसके नीचे मैंने ये गरारा बना के रेडी किया है। ये सिंपल बिल्कुल सीधा गरारा है, आड़ा गरारा नहीं है। और ये फैब्रिक जो है वो अढ़ाई मीटर से भी कम था और इसका जो अर्ज़ है वो बहुत ही ज़्यादा कम, यानी थर्टी एट तक अर्ज़ था। तो उतने कम कपड़े में मैंने इस डिज़ाइन को यहाँ पे रेडी किया है, लेकिन बनने के बाद में ये भी सूट बहुत अच्छा दिखाई दे रहा है। और आप देख सकते हैं घेरा भी इसके अंदर अच्छा आ गया है। वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पे अगर पहली बार आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए। तो ये देखिए ये कॉटन का सूट है जिसके ऊपर चिकनकारी की हुई है और इस फैब्रिक में मैंने जो है वो प्लाजो का फैब्रिक लगाया है स्लीव्स में, और इसी के साथ में मैंने जो है इस कमीज़ की भी लेंथ को थोड़ा सा बढ़ाया है। इसके नीचे देखिए मैंने प्लाजो बनाया है और ये जो प्लाजो का फैब्रिक है ये भी दो मीटर तक ही था, लेकिन इसका जो अर्ज़ है वो बहुत ज़्यादा था। तो लंबाई में मुझे यहाँ पे फैब्रिक एक्स्ट्रा मिल गया था, जिसकी वजह से मैंने कमीज़ में यहाँ पे दामन में आगे और पीछे दोनों तरफ इस फैब्रिक को अटैच किया है, जिसकी वजह से जो है ये बहुत ही प्यारा लग रहा है। और इसके ऊपर मैंने यहाँ पे पतली सी लेस लगा दी है इस बॉर्डर को और जो है वो हाईलाइट करने के लिए। और ये देखिए इसमें पहले से डिज़ाइन बनी हुई थी, बिल्कुल सीधा मैंने यहाँ पे प्लाजो बना के रेडी किया है और बनने के बाद में ये सूट बहुत ही ज़्यादा अच्छा दिखाई दे रहा है। तो कोई भी कॉटन का ड्रेस अगर आपके पास दो डिज़ाइन में या दो कलर में है तो ऐसा पैटर्न आप बना के रेडी कर सकते हैं। तो आगे ये देखिए ये मैंने जो है वो कश्मीरी कढ़ाई किया हुआ ड्रेस को यहाँ पे सिला है और इसमें जो मैंने पैटर्न दिया है आपको यहाँ पे जो है इतना क्लियर नहीं दिख रहा होगा, क्योंकि इसके अंदर मैंने थोड़ा सा सामने की तरफ से फ्रॉक में जो है वो प्लेट्स डाली है और स्लीव्स मैंने यहाँ पे कफ वाली बनाई है। ये देखिए जैसे अबाया में होती है ना, बिल्कुल उसी तरीके से मैंने यहाँ पे इसमें कफ दिया है।
और इस पैटर्न में यहाँ पे कमर की तरफ जो है वो प्लेट्स दी गई है, यानी यहाँ पे ये फ्रॉक स्टाइल में है और साइड से बिल्कुल भी इसमें प्लेट्स नहीं है। और बनने के बाद में जो है ये बहुत अच्छा दिखाई दे रहा है। इसके अंदर मैंने लाइनिंग डाला है। ये भी कॉटन का सूट है जो कि पैच वाला है और इस पैच को मैंने यहाँ पे गले पे एडजस्ट किया है और साथ में मैंने यहाँ पे दामन में भी इस पैच को देखिए कुछ इस तरीके से लगाया है, बिल्कुल स्ट्रेट में करके मैंने लगाया है। और यहाँ पे इसका जो पैंट है वो मैंने सिंपल ही रखा है क्योंकि मेरे कस्टमर को ऐसा ही पैंट चाहिए था। तो ये देखिए, तो ये भी एक सूट है। इसमें बहुत ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं थी, बस ये पैच को यहाँ पे एडजस्ट करना था जो कि ड्रेस के साथ में दिया हुआ रहता है। और इस तरह का जो ड्रेस होता है ना, इसके अंदर हम ज़्यादा पैटर्न बना भी नहीं सकते हैं। और ये देखिए, ये वेलवेट का सूट है जो कि ठंडी में बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहता है। और ये जो सूट था इसका मैंने वीडियो पहले भी आपके साथ शेयर किया होगा। इसमें सिर्फ जो पैचेज़ है वो दिए रहते हैं और इसके ऊपर जो है कुछ भी बना नहीं रहता है, सारे पैच को आपको अटैच करना रहता है। और यहाँ पे नीचे मैंने जो है वो प्लाजो बनाया है। प्लाजो में भी लेस नहीं थी पर मैंने यहाँ पे लगा दिया ताकि जो है इसमें बहुत ही ज़्यादा अच्छा दिखाई दे। और घेर मैंने यहाँ पे ज़्यादा रखा है। और इसी के साथ में जो है वो दुपट्टा भी दिया हुआ है, इसके ऊपर कट वर्क का पूरा जो है वो डिज़ाइन किया हुआ है। और ये देखिए, ये पूरा कंप्लीट सूट है। तो इस तरीके का अगर आप पैच वाला कोई भी ड्रेस खरीदते हैं तो इसे किस तरीके से कटिंग किया जाता है, स्टिच किया जाता है, इसकी वीडियो मैंने अपलोड की है, आप लोग ज़रूर एक बार देखिएगा। तो ये देखिए, अब ये अलग से ये सूट जो हल्दी मेहंदी का था इसे मैंने यहाँ पे लाइनिंग दे के बनाया है। ये ऑर्गेन्जा सूट है और इसमें पूरा जो है वो मोती का काम किया हुआ है। तो इसमें सिलाई में थोड़ी सी मुश्किल आ रही थी क्योंकि बार बार मुझे जहाँ से सिलाई करना था वहाँ से मोती को उखाड़ना पड़ा। और इसके नीचे मैंने तीन लेयर में गरारे को बना के रेडी किया है और सारी लेयर के ऊपर मैंने यहाँ पे लेस को अटैच किया है। और इस गरारे को भी मैंने अढ़ाई मीटर में ही एडजस्ट किया है क्योंकि जो सूट का कंप्लीट फैब्रिक होता है ना वो कम होता है। अगर हम अलग से फैब्रिक ख़रीदते हैं और फिर ऐसा गरारा बनाते हैं तो हमारा जो गरारा है ना वो बहुत ज़्यादा अच्छा बनता है, उसमें ज़्यादा घेर आता है। लेकिन तो भी ये जो है इतना भी वो कम नहीं लग रहा है, बनने के बाद में बहुत अच्छा दिखाई दे रहा है। और इसका कॉम्बिनेशन आप देख सकते हैं, इसका दुपट्टा भी बहुत अच्छा है लेकिन इसके साथ में अभी नहीं है। और उसके बाद हम जो है वो अगले सूट देखते हैं। अगला वाला जो हमारा सूट है वो यहाँ पे जॉर्जेट का है। तो सेम पैटर्न जो मेरे कस्टमर का वो है वो सेम ही है, ज़्यादातर उन्होंने जो है सब गरारे के लिए कहा था क्योंकि इसमें जो है वो पाँच मीटर ही फैब्रिक रहता है और अढ़ाई मीटर आपको कमीज़ में डालनी रहती है और अढ़ाई मीटर में आपको ऐसा गरारा बनाना रहता है। क्योंकि ये गरारे की जो लेंथ है वो थर्टी एट तक है तो उसमें एडजस्ट हो गया, बहुत ज़्यादा जो है वो घेरा तो नहीं आया लेकिन अच्छा दिखाई दे रहा है। और इसी के साथ में जो है मुझे दुपट्टा दिया गया था लेस लगाने के लिए, जो कि मैं देखिए मैंने यहाँ पे लगाया है और इसका भी मैंने शॉर्ट वीडियो एक बना दिया है, वो भी आपको बहुत जल्दी मिल जाएगा। तो ये इसमें से जो लेस बची है ना वो मैंने यहाँ पे स्लीव्स में लगाया और दामन में लगाया है, ये देखिए। और सेम यहाँ पे सिल्वर मैंने प्लेन लेस जो है वो जो मैंने यहाँ पे गैदर्स डाली उसमें डाल दी है। और ये देखिए दोबारा से एक पैच वाला कमीज़ है, आप देख सकते हैं इसका पैच जो है बिल्कुल सेंटर में है क्योंकि मुझे यहाँ सेंटर में नहीं लगाना था, लेकिन जिसका ये ड्रेस है उसे यहाँ पे बीच में ही रखना था तो मैंने वैसे ही लगा दिया।
और पैंट में देखिए मैंने यहाँ पे फिनिशिंग के साथ कट करके पैच को अटैच किया है। तो ये जो कॉटन का सूट है ये ऑनलाइन मंगाते हैं तो इसमें जो फैब्रिक होता है इसके साथ में ये पैच भी दिया हुआ रहता है। तो बस इस पैच को हमें यहाँ पे अटैच करना होता है। ये जो पैच है मेन तो ये जो है आगे ऊपर गले की तरफ लगाया जाता है कट करके, पर इनको यहाँ बीच में लगाना था सो मैंने वैसे ही लगा दिया। तो ये देखिए सारे जो ड्रेसेस है वो कंप्लीट करके मैंने सब पैक कर दिया है, बस कस्टमर के पास चले जाएंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही होगी। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल पे पहली बार तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।